मेरे बताए तरीके से इन तीन चीज़ों का सेवन कर लें, मरते दम तक आपको कोई रोग नहीं होगा। नमस्कार दोस्तों, ayurvedic naidisha में आप सबका स्वागत है। अगर आपकी आंखें कमज़ोर हो रही हैं या फिर आपको बाल झड़ने की समस्या रहती है या फिर आपके शरीर में ज़्यादा कमजोरी रहती है, कई तरह के उपाय करने के बाद भी आपके शरीर में ऊर्जा उत्पन्न नहीं हो रही है या फिर आपके शरीर में Calcium की बहुत ही ज़्यादा कमी हो गई है, इस तरह की कई समस्याओं को दूर करने के लिए हम आपको ऐसी तीन चीज़ों के बारे में बताएंगे जिन्हें अपनाकर आप अपने शरीर से अनेक बीमारी को दूर कर पाएंगे। इन तीन चीज़ों का इस्तेमाल आपको रात को पानी में भिगोकर करना है। और हाँ दोस्तों, तीनों चीज़ों का एक साथ आपको इस्तेमाल नहीं करना है, अलग अलग दिन इन तीनों चीज़ों का इस्तेमाल आपको करना है, तभी आपको इसके अधिक बेनिफिट मिल पाएंगे। तो चलिए जान लेते हैं दोस्तों, वह कौन सी तीन चीज़ें हैं जिसे अपनाकर आप अपनी सेहत को फिट बना पाएंगे। अंजीर, हमारे Ayurved में बताया गया है सुबह सुबह खाली पेट खाली अंजीर का खाना बहुत ही फायदेमंद है। रात को इसे हमें पानी में भिगो कर रख देना है और सुबह इसका सेवन करना है। अगर आप सुबह के समय में अंजीर का सेवन करते हैं तो आपको कब्ज की समस्या नहीं होगी। साथ ही यह वजन को कम करने का काम करता है, क्योंकि अंजीर खाने से आपका पाचन तंत्र मजबूत होता है और फैट बर्न करने में यह आपकी मदद करता है, जिसके कारण आप अपने बढ़ते वजन से छुटकारा पा सकते हैं। इसके अलावा अंजीर में कई प्रकार के एंटीऑक्सीडेंट गुण पाए जाते हैं जो कि आपके ब्लड प्रेशर और कोलेस्ट्रॉल को बैलेंस बनाए रखने का काम करता है। इसी तरह की कई बीमारी को दूर करने के लिए अंजीर हमारे लिए काफ़ी फायदेमंद माना गया है। बादाम, रोज सुबह खाली पेट बादाम खाना Ayurved में बहुत ही महत्वपूर्ण माना गया है। बादाम खाने से हमारी श्रवण शक्ति काफ़ी तेज होती है, परंतु कई लोगों को यह नहीं पता होता कि बादाम हमें कैसे खाना चाहिए। हमें बाजार से तेल वाला बादाम ही लेकर आना है, क्योंकि तेल वाले बादाम में कई प्रकार के एंजाइम होते हैं जो कि हमारे शरीर की पाचन शक्ति को मजबूत बनाते हैं। इसके अलावा शादीशुदा पुरुषों के लिए भी बादाम खाना काफ़ी फायदेमंद माना गया है, क्योंकि बादाम में जिंक, सेलेनियम और विटामिन ई पाया जाता है, जो कि पुरुषों के हार्मोन को बढ़ाने का काम करता है। रात को भीगे बादाम खाने से ब्लड फ्लो ठीक रहता है। इसके अलावा अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं तो भी आपको बादाम का सेवन करना चाहिए, क्योंकि बादाम में विटामिन ई पाई जाती है, जो कि आपके बालों की ग्रोथ के लिए बहुत ही फायदेमंद मानी गई है। तो इस प्रकार से अगर आप बादाम खाते हैं तो आप अपने शरीर से कई बीमारी को दूर कर पाएंगे। अलसी, रात को एक चम्मच की मात्रा में अलसी को आपको भिगो कर रख देना है। इसका इस्तेमाल कैसे करना है यह तरीका भी जान लीजिए दोस्तों। इसके लिए आपको एक गिलास दूध में इलायची को डालकर अच्छी तरह से उबाल लेना है। आपको इसमें अलसी के बीज नहीं डालने हैं, क्योंकि अगर आप इसमें अलसी के बीज डालेंगे तो इसके अलसी के जो गुण हैं वह डिस्ट्रॉय हो जाएंगे और ये आपके लिए किसी काम के नहीं होंगे। आप सबसे पहले एक गिलास दूध को अच्छी तरह से उबाल लें। अच्छी तरह से उबालने के बाद इसे एक गिलास में अलग कर लें और फिर इसमें ऊपर अलसी के बीज डालें और फिर इस दूध को पिए। इससे आपका डाइजेशन सही बना रहेगा, साथ ही आपके बाल झड़ने की समस्या को भी समाप्त कर देगा। इसके साथ अगर आपकी हड्डियां कमज़ोर रहती हैं या फिर आपको बहुत ही अधिक कमजोरी आ गई है या फिर आपके शरीर में Calcium की बहुत कमी हो गई है, इस तरह की कई समस्या को दूर करने में अलसी के बीज काफ़ी फायदेमंद है। साथ ही आपके Hemoglobin की मात्रा को बढ़ाएगा और आपके शरीर की Immunity power को काफ़ी मजबूत कर देगा, जिसके कारण आपका शरीर फिट और फाइन बना रहेगा। और आपको दोस्तों इसका सप्ताह में दो बार ही उपयोग करना है, तभी इसका आपको अधिक फायदा मिलेगा, क्योंकि ड्राई फ्रूट हमेशा गर्म होते हैं, जो कि आपके अधिक सेवन करने से आपके शरीर को अधिक नुकसान दे सकते हैं। इसलिए सप्ताह में आपको इसका दो बार ही इस्तेमाल करना है। तो ये थी दोस्तों ड्राई फ्रूट से जुड़ी एक महत्वपूर्ण जानकारी। I hope आपको ये जानकारी पसंद आए। पसंद आए और दोस्तों ये जानकारी आपको काम की लगे तो इसे अपने दोस्त और फैमिली में शेयर करें ताकि उन्हें भी इसका फायदा मिल सके। तब तक के लिए दोस्तों मिलते हैं एक नई वीडियो में। जय हिंद दोस्तों।